हेलो दोस्तों, welcome to study universe. Madhya Pradesh daily current affair की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज है 15 मई 2019 और यह हमारी एक सौ चौवनवीं क्लास है। ट्वेल्व इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखनी है। दोस्तों, अगर आपको mpGK और करंटअफेयर्स से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, इसरो ने युविका कार्यक्रम में कितने विद्यार्थियों को चुना है? तो इसका सही ऑप्शन है 108। हाल ही में इसरो ने युविका कार्यक्रम के तहत कुल 108 विद्यार्थियों को चुना है। दोस्तों, विद्यार्थियों को अंतरिक्ष विज्ञान की ओर प्रेरित करने और उनकी प्रतिभा को आगे बढ़ाने के लिए इसरो ने यह युविका कार्यक्रम लॉन्च किया है और इसके तहत पूरे देश के 29 राज्य और 7 केंद्र शासित प्रदेशों से तीन-तीन विद्यार्थियों को चुना गया है। तो कुल 108 विद्यार्थियों को चुना गया है इस कार्यक्रम के तहत। दोस्तों, अब बात आई है इसरो की, तो आपको इसरो के बारे में कुछ बता इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें। इसरो का full form Indian Space Research Organisation होता है। इसरो की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर यानी 1969 में की गई थी। इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु कर्नाटक में है और इसरो के हेड हैं के शिवान। तो इतना आपको इसरो के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिशूर पूरम महोत्सव की शुरुआत हाल ही में कहां हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है केरल। हाल ही में केरल में त्रिशूर पूरम महोत्सव की शुरुआत हुई है। दोस्तों, अब ये महोत्सव आयोजित किया जा रहा है केरल में, तो आपको मैप में केरल के बारे में बता दें। मैप में ये जगह केरल को दर्शाती है। केरल की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। केरल के गवर्नर हैं पी सदाशिवम, केरल के मुख्यमंत्री हैं पिनरई विजयन और केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। तो दोस्तों, इतना आपको केरल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश में दुनिया की सबसे तेज बुलेट ट्रेन का ट्रायल शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है जापान। हाल ही में जापान में दुनिया की सबसे तेज बुलेट ट्रेन का ट्रायल शुरू हुआ है। दोस्तों, इस ट्रेन का नाम अल्फा एक्स बुलेट ट्रेन है। इस ट्रेन की स्पीड 400 किलोमीटर प्रति घंटा है। इस ट्रेन में सुरंग में हवा से आने वाली रुकावट से निपटने के लिए विशेष टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है। इस ट्रेन की छत पर एयर ब्रेक भी लगाए गए हैं।
दोस्तों, अब ये ट्रायल जापान में शुरू हुआ है तो आपको मैप में जापान के बारे में बता मैप में ये जगह जापान को दर्शाती है। जापान की राजधानी है टोक्यो, करेंसी है येन और जापान के प्रधानमंत्री हैं शिंजो आबे। तो दोस्तों, इतना आपको जापान के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में हीरालाल यादव का निधन हुआ, इन्हें किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है बिरहा सम्राट। हीरालाल यादव को बिरहा सम्राट के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, हीरालाल को पद्मश्री से भी नवाजा जा चुका है। हाल ही में तिरासी वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ है। तो क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है, बिरहा सम्राट के नाम से किन्हें जाना जाता है? तो इसका सही ऑप्शन होगा हीरालाल यादव। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार 2018 में कितने अमीरों ने भारत छोड़ा है? तो इसका सही ऑप्शन है 5000। हाल ही में 2018 में आई रिपोर्ट के अनुसार भारत में 2018 में 5000 अमीरों ने भारत देश को छोड़ा है। दोस्तों, यह रिपोर्ट एफ्रो एशिया बैंक और research firm New World Bank Wealth ने जारी की है। इसके अनुसार भारत देश को 5000 लोगों ने जिनकी नेटवर्थ 10 लाख डॉलर थी, इन्होंने भारत को छोड़ दिया है। इस लिस्ट में चीन पहले स्थान पर और रूस दूसरे स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 11 मई। हाल ही में 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया गया है। भारत की तकनीकी प्रगति को चिन्हित करने और क्षेत्रों में प्रौद्योगिकी के विकास को बढ़ावा देने के लिए 11 मई को यह दिवस मनाया जाता है। भारत भर में यह दिवस मनाया जाता है। दोस्तों, 11 मई ही तारीख क्यों चुनी गई, इसकी भी एक खास बात है। आपको बता दें, 11 मई को गुजरात में ऑपरेशन शक्ति परमाणु परीक्षण किया गया था, तो इसलिए यह दिवस 11 मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में किसे मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है ए ए कुरैशी। Madhya Pradesh के नए मुख्य न्यायाधीश होंगे ए ए कुरैशी। दोस्तों, इनका पूरा नाम आपको बता दें, इनका पूरा नाम है अकील अब्दुल्ला हामिद कुरैशी। ये गुजरात के चीफ जस्टिस भी रह चुके हैं, साथ ही अभी मुंबई में पदस्थ हैं। Madhya Pradesh के वर्तमान चीफ जस्टिस एस के सेठ 9 जून 2019 को सेवानिवृत्त हो रहे हैं। उनकी जगह ए ए कुरैशी मुख्य न्यायाधीश होंगे।
दोस्तों, ए ए कुरैशी मध्य प्रदेश के 25वें चीफ जस्टिस होंगे और एस के सेठ 24वें चीफ जस्टिस थे। तो हाल ही के एग्जाम में ये क्वेश्चन जरूर पूछा जा सकता है कि मध्य प्रदेश के 25वें चीफ जस्टिस कौन है, तो उसका सही ऑप्शन है A A Qureshi. Next question, हाल ही में मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय कूड़ो प्रतियोगिता में कितने पदक जीते हैं? तो इसका सही ऑप्शन है चौरासी। मध्य प्रदेश ने राष्ट्रीय कूड़ो प्रतियोगिता में कुल चौरासी यानी 84 पदक जीते हैं। दोस्तों आपको बता दें 41 यानी 41 स्वर्ण पदक हैं, 19 यानी 19 रजत पदक हैं और 24 यानी 24 कांस्य पदक हैं। कूड़ो इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ इंडिया द्वारा खंडाला में 10वीं सब जूनियर और सीनियर प्रतियोगिता आयोजित की जा रही थी। दोस्तों इसमें मध्य प्रदेश ने चौरासी पदक जीतकर पहला स्थान हासिल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में शांति, पर्यावरण संरक्षण और भारत को विश्व गुरु बनाने के शहर में यज्ञ का आयोजन किया जा रहा है। तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल में विश्व में शांति, पर्यावरण संरक्षण और भारत को विश्व गुरु बनाने के लिए एक अनोखे यज्ञ का आयोजन किया जा रहा है। दोस्तों दो करोड़ घर एक ही दिन एक ही समय पर इस यज्ञ का आयोजन करेंगे, तो ये एक अनोखा यज्ञ होगा, इसमें वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनेगा। दोस्तों अब बात आई है भोपाल की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भोपाल के बारे में बता दें। झीलों के शहर के नाम से भी भोपाल को जाना जाता है। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व भोपाल में ही है। राष्ट्रीय विधि अकेडमी की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे यानी 1994 में भोपाल में की गई थी। ताजुल मस्जिद जो देश की सबसे बड़ी मस्जिद है, यह भोपाल में ही स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भोपाल में ही लगाया गया है। प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भोपाल में ही बनाया गया है। दोस्तों एक और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें, 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को भोपाल में मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण हजारों लोगों की मौत हो गई थी। तो इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मध्य प्रदेश बार एसोसिएशन का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अशोक यादव। हाल ही में अशोक यादव को मध्य प्रदेश बार एसोसिएशन का अध्यक्ष चुना गया है। दोस्तों हाल ही में बार एसोसिएशन के अध्यक्ष पद के चुनाव संपन्न हुए हैं। इसमें अशोक यादव ने छियासठ वोटों से जीत हासिल की है। उनके मुख्य प्रतिद्वंदी थे योगेश व्यास। दोस्तों आपको इन दोनों के बारे में इतना याद रखना है कि ये दोनों पहले भी मध्य प्रदेश बार एसोसिएशन के अध्यक्ष पद पर रह चुके हैं और एक बार फिर अशोक यादव को इस पद के लिए चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जबलपुर में आयोजित सांस्कृतिक कार्यक्रमों में किसे पहला अवार्ड दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है संतोष कुमार। संतोष कुमार को जबलपुर में आयोजित सांस्कृतिक कार्यक्रमों में पहला अवार्ड दिया गया है। दोस्तों, अब बात आई है जबलपुर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट जबलपुर के बारे में बता दें। दोस्तों, जबलपुर को त्रिपुरी और महाकौशल क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक राजधानी के नाम से भी जबलपुर को जाना जाता है। भारत का पहला झंडा सत्याग्रह 1923 में जबलपुर से शुरू किया गया था। दोस्तों, जबलपुर के पर्यटन स्थलों के बारे में आपको बता दें तो मदन महल, संग्राम सागर, रानी दुर्गावती की समाधि, भेड़ाघाट, रूपनाथ अभिलेख और धुआंधार जलप्रपात, ये सभी पर्यटन स्थल हैं जबलपुर में। भारत का प्रथम विकलांग पुनर्वास केंद्र की स्थापना जबलपुर में की गई है। Madhya Pradesh table tennis association और मध्य प्रदेश बैडमिंटन एसोसिएशन का मुख्यालय भी जबलपुर में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको जबलपुर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस शहर में प्लास्टिक वेस्ट से डीजल बनाना शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। हाल ही में इंदौर में प्लास्टिक वेस्ट से डीजल बनाना शुरू हुआ है। दोस्तों, देश के सबसे साफ शहर इंदौर में नगर निगम द्वारा पायलट प्रोजेक्ट योजना के तहत प्लास्टिक के कचरे से डीजल बनाने का काम एक निजी कंपनी द्वारा शुरू हुआ है। दोस्तों, फिलहाल फर्नेस ऑयल तैयार किया जा रहा है। इसके बाद इसके रिफाइन करके डीजल तैयार किया जाएगा। अभी इसके सैंपल को डीजल को देश के प्रमाणीकरण वाले पेट्रोल रिसर्च लैब भेजा गया है। दोस्तों, अब बात आई है इंदौर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट इंदौर के बारे में बता दें। दोस्तों, इंदौर को मध्य प्रदेश राज्य की मिनी मुंबई इंद्रपुर अहिल्या नगरी के नाम से जाना जाता है। इसे राज्य की व्यावसायिक राजधानी के नाम से भी जाना जाता है। राला मंडल वन्यजीव अभ्यारण्य इंदौर जिले में ही स्थित है। दोस्तों, चंबल, शिप्रा और खान प्रमुख नदियाँ हैं इंदौर जिले में। दोस्तों, प्रदेश का एकमात्र डेंटल कॉलेज इंदौर में बनाया गया है। मध्य प्रदेश वित्त निगम मुख्यालय भी इंदौर में ही स्थित है। दोस्तों, भीमराव अंबेडकर की जन्मस्थली इंदौर ही है। देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय, जो प्रदेश का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय है, यह इंदौर जिले में ही स्थित है। भारत का पहला सोयाबीन वायदा बाजार भी इंदौर जिले में ही लगाया जाता है। तो दोस्तों, इतना आपको इंदौर के बारे में याद रखना है।
दोस्तों, अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का क्वेश्चन था, किस दूध संघ ने madhya pradesh प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के साथ समझौता किया है? तो उसका सही ऑप्शन था सांची दूध संघ। सांची दूध संघ ने madhya pradesh प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के साथ समझौता किया था। दोस्तों, आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किसने यूनिसेफ का रेडियो फॉर चाइल्ड अवार्ड जीता है? तो दोस्तों, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दें। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर madhya pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, हैव अ नाइस डे।